Your environment makes your thoughts. हाँ दोस्तों, एकदम सही है। आपका environment कैसे आपके thoughts जनरेट करता है, इसे एक एग्जाम्पल से मैं समझाता हूँ कि चलो आपने एक जिम जाना शुरू कर दिया, आपने तीन चार दोस्तों से डिस्कस किया और सबके सब रेडी हो गए सुबह पाँच बजे उठ के जिम जाने के लिए, और आपने जिम जाना शुरू कर दिया। कुछ दिन तक गए, धीरे धीरे उसमें से एक दो दोस्त आउट हो गए, फिर तीसरा भी दोस्त आउट हो गया, आप अकेले रह गए। जब तक आप ग्रुप में जाते थे आपके थॉट प्रोसेस एक जैसे चलते थे कि हमें ऐसी बॉडी मेंटेन करनी, ऐसा बनाना, ऐसा सिक्स पैक ऐप बनाना है, तो आपका थॉट प्रोसेस उनके ग्रुप के थॉट प्रोसेस के हिसाब से वर्क करता था। लेकिन जब वो लोग जाना बंद कर दिए तो आप अकेले हो गए, तो आपका भी थॉट प्रोसेस काम करना बंद कर देता है। हाँ दोस्तों, तो ये पावर होती है environment की कि वो आपके थॉट प्रोसेस को कैसे एक्टिव रखता है। तो प्लीज़ दोस्तों, अपने environment को जानो और अपने थॉट प्रोसेस को एक्टिव रखो। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। Thank.